हेलो एवरीवन, नमस्कार। अ, तो फाइनली जेएसएससी शिक्षक भर्ती झारखंड में शिक्षक भर्ती निकली थी एंड करीब छब्बीस हज़ार पोस्ट थी। उन छब्बीस हज़ार पोस्ट में दिक्कत ये थी कि यार बाहरी राज्य के छात्रों को जो है अभी तक अलाउ नहीं किया गया है, है ना, छब्बीस हज़ार पदों पर। तो फाइनली बहुत सारे दिन से इंतज़ार चल रहा था एंड जैसे कि एक टीम थी तो एक केस भी दर्ज किया गया है state of Jharkhand versus Bharat, है ना। ये मामला झारखंड हाईकोर्ट में यानी कि रांची हाईकोर्ट में बेसिकली इसे डाला गया है। अब देखो यार आ, मामला डाल दिया है, मामले की जो डिमांड है वो ये है कि सर मतलब देखो पहले तो CTET भी अलाउ नहीं था, आप लोगों को याद होगा, तो पहले CTET अलाउ किया गया है सिर्फ झारखंड वालों के लिए। लेकिन अब जो मामला डाला है वो अदर स्टेट्स वालों ने डाला है कि यार हमारा कुछ मतलब जो मतलब जनरल कैटेगरी के लिए हमारा जो जनरल कैटेगरी में बेसिकली हमारा जो रिजर्वेशन होता है वो भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट डोमिसाइल लगा रखी है, तो उसके लिए यहाँ पर ये मामला दर्ज किया गया है। अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर क्या रिजल्ट आएगा, ठीक है। देखो वैसे तो रिजल्ट देना है, जो भी देना है वो हाई कोर्ट को देना है, मेरे को तो रिजल्ट देना नहीं है, मेरे को तो बस इन्फॉर्मेशन देनी है। लेकिन एक होता है ना कि पॉइंट ऑफ व्यू कि LOKESH SIR आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, तो यार मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि यार मामला ना नाइन्टी टेन है, मतलब नाइन्टी परसेंट नहीं होगा अलाउ, टेन परसेंट हो सकता है अलाउ, ठीक है, याद रखिएगा। अब रीज़न पूछेंगे कि सर ऐसा क्यों है, आ, मतलब आ, देखो मेरे को मत लिखना उल्टा सीधा, बहुत सारे लोग मेरे को आके लिखने लगते हैं, भाई मैं ना मैं जज हूँ, मैं ना मैं ही कोई कोई हूँ, मैं तो मेरी जानकारी दे रहा हूँ तुम लोगों को, और जिसको भी लेनी है जानकारी वो पूरी जानकारी ले, जिसको नहीं लेनी है वो निकले, सीधी बात है, ठीक है। भला बुरा लिखने से क्या फ़र्क पड़ता है। तो नाइन्टी परसेंट यस नहीं होगा, ठीक है अलाउ, और दस परसेंट हो सकता है कि चांसेस है। अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर इसके तो फॉर्म भी निकले हुए हैं, है ना, और फॉर्म भी कब तक निकले हुए हैं, बारह अप्रैल तक फॉर्म निकले हुए हैं, तो जितने भी CTET पास छात्र हैं क्या सर हमको फॉर्म भर देना चाहिए अदर स्टेट वाले, क्योंकि मामला तो होगा कोर्ट में। तो यार मैं उन सबको बोलूँगा कि नहीं यार देखो ऐसा है कि टेन परसेंट ही ये है कि भाई अलाउ हो सकते हो, बाकी नाइन्टी परसेंट अलाउ नहीं होंगे। रीज़न उसके पीछे क्योंकि नियमावली जारी की है, बहुत अच्छे से नियमावली जारी की है, बहुत अच्छे से कानून बनाया है झारखंड ने, और इसको लेकर ही जो है जो भर्ती हो रही है उस नियमावली पर भर्ती हो रही है। तो देखो हाई कोर्ट जो है वो कह सकती है, उसके पास पावर है, लेकिन इन पावर का ना हाई कोर्ट बहुत ही रेयर केसेस में यूज़ करती है, इतने सिंपलिस्टिक केसेस में जनरली मैंने यूज़ करती हुई नहीं देखी है हाई कोर्ट को, ठीक है। एंड आप में से बहुत सारे लोग पूछेंगे कि तो सर फॉर्म भरे ना भरें, तो देखो यार फॉर्म किस केस में भर सकते हो, देखो जो झारखंड वाले हैं उन्होंने तो भर भी दिया होगा आई थिंक, है ना, उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं है। एंड जो बाकी के स्टेट्स वाले हैं वो यार एक कंडीशन में फॉर्म भर सकते हो, वो ये वो ये कंडीशन है कि आप ये सोच के जाओ कि सिर्फ मैं पेपर देने जा रहा हूँ, मेरा सिलेक्शन होगा नहीं होगा ये सब किस्मत पर है। तो अगर आप सिर्फ ये सोच के जाने चाहते हो कि यार मैं सिर्फ पेपर देना चाहता हूँ, तो मतलब तो अपनी फर्जी डोमिसाइल, मतलब फर्जी डोमिसाइल मतलब जो भी डोमिसाइल अपने राज्य के वो लगाकर जनरल कैटेगरी से अपना पेपर भर सकते हो। लेकिन अगेन मैं ये कहूँगा ये तभी भरना जब ये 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 हंड्रेड परसेंट मान के चलना कि मेरा सिलेक्शन नहीं होना है, ठीक है, मैं इस भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं हूँ। और कोई कोर्स वगैरह मत खरीदना इस चीज़ के लिए। कोर्स सिर्फ कौन खरीदे, कोर्स जो झारखंड के लोग हैं, है ना, जो झारखंड के लोग हैं, जो झारखंड के निवासी हैं, और उनके पास वहाँ की डोमिसाइल है झारखंड के निवासी और उन्होंने CTET पास किया हुआ है, वो अभी कोर्स खरीद सकता है। बाकी कोई भी इंसान सिर्फ फॉर्म भरे, कोर्स कोई भी ना खरीदे, अपने लेवल पर तैयारी करे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप तो एक फॉर्म का पैसा लगाओ फिर अलग से कोर्स का पैसा लगाओ, ठीक है। To be very frank, paper कब होगा बड़ा क्वेश्चन है, है ना। और सभी राज्य, तो ये मैंने बता दिया कि सभी राज्य लगभग ना अलाउ हैं, लेकिन अभी हाईकोर्ट में मामला है तो मैं इस पर अगेन नाइन्टी टेन परसेंट का मैं नियम आप लोगों के सामने लगा सकता हूँ कि नाइन्टी परसेंट नहीं अलाउ, टेन परसेंट हो सकते हैं, ठीक है। पेपर की तैयारी कैसे करें वो भी मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले यार एक चीज़ तो याद रखो कि देखो आ, पेपर कब हो सकता है, तो मई से लेकर जून के बीच में कभी भी पेपर हो सकता है। आप में से बहुत सारे कहेंगे आचार संहिता लागू है, ये वो दैस दैट, है ना। तो यार देखो, आचार संहिता नई एग्जामिनेशन डेट को लेकर होती है, लेकिन जिसकी पहले से एग्जामिनेशन डेट निकल चुकी है और वो रीशेड्यूल करा जाना है, तो अगर मई जून में अगर टाइम बचता है तो करा देंगे, वरना जून के जैसे ही ये इलेक्शन पास होगा उसके बाद तो पक्का ये इलेक्शन, ये पेपर होना ही होना है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लोगों की तैयारी अच्छी करना आप लोगों को, ठीक है। तो फिलहाल सभी राज्यों को मौका नहीं है, फिलहाल हाईकोर्ट ने चल रहा है मामला, तो देखते हैं कि क्या होता है। और पेपर कैसा आएगा बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो भैया पेपर आ रहा है G S S C C G L based है ना। झारखंड में जो सी जी एल का पेपर हुआ था उस पर आधारित पूरा का पूरा पेपर रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो कहेंगे कि सर PRT का बैच लेना है या टीजीटी का बैच लेना है, कुछ नहीं करना है, हाई JSSC लिखकर ये वाला नंबर है इक्यानवे एक सौ सैंतीस बयासी छः सौ सत्रह, इस पर व्हाट्सएप कर दो, ठीक है, आपको कोर्स मिल जाएगा। कोर्स कैसा है देख लो ध्यान से। तो कोर्स कुछ इस तरीके का है, देखो यार यहाँ पर ये आपका डैशबोर्ड होता है, ये कोर्सेज होता है, तो कोर्स मिलेगा आपको। आप बैच लेते हैं तो आपको स्टडी नोट्स भी मिलेंगे, आपको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस भी मिलेंगे और टेस्ट सीरीज भी मिलेंगी, तो ये सारी चीज़ें मिलेंगी आप लोगों को, ठीक है। इस तरीके का कोर्स होता है, पत्र एक, पत्र दो, पत्र तीन, है ना, और देखो पत्र चार, पत्र चार करंट अफेयर्स, तो लगभग सब कुछ कवर होता है हमारे कोर्स में। आपका कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो छूटती है। अब आपके ऊपर है कि यार आप सामाजिक विज्ञान वाले हो तो सामाजिक विज्ञान पर चुनोगे, विज्ञान वाले हो तो विज्ञान चुनोगे, पत्र चार में, है ना। वो पूरा एक अच्छे से कोर्स बनाया है। एंड जो भी कोर्स लेना चाहता है वो हाई JSSC करके इक्यानवे एक सौ सैंतीस बयासी छः सौ सत्रह पर कॉल कर सकता है। सो बेसिकली इस इन्फॉर्मेशन को देने के दो पर्पस थे। पहला पर्पस था कि आप लोगों को ये पता चले कि यार झारखंड सॉरी रांची हाईकोर्ट में बेसिकली मामला दर्ज हो चुका है और सभी राज्यों के लिए भरत जो है वो लड़ रहे हैं इस मामले को, ठीक है। और स्टेट ऑफ झारखंड के वर्सेज ये मामला है। एंड मुझे जो लगता है कि 90% अलाउ नहीं होगा, 10% अलाउ होने के चांसेस हैं। दूसरा पर्पज़ ये था कि आप लोगों को पता चले कि कोर्स भी हमारे पास अवेलेबल है, जो भी झारखंड के लोग तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है। JSSC का कोर्स हमारे पास अवेलेबल है, सीजीएल लेवल का अवेलेबल, बिकॉज इसका पेपर सीजीएल लेवल का होगा, उससे नीचे लेवल का होना नहीं है। Thank you so much, bye bye, take care, thank you everyone, है ना, all the very best for your future guys.